नमस्ते दोस्तों, उम्मीद है सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। सर्दियों में कपड़े सुखाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होते हैं तो आज कुछ ऐसे ही यूज़फुल से टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। टिप्स अगर ज़रा सी भी यूज़फुल लगती हैं तो एक लाइक ज़रूर से कीजिएगा। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं आज के यूज़फुल से धमाकेदार टिप्स एंड ट्रिक्स। आज के हमारी फर्स्ट टिप के लिए हमें चाहिए एक बाउल। बाउल में डालना है शैम्पू। तो यहाँ पर मैं दो पाउचेस का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास जो शैम्पू हो, जैसा शैम्पू आप उसका यूज़ कर सकते हैं। एक्सपायर शैम्पू भी आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये डालने के बाद इसमें ऐड करना है थोड़ा सा पानी। तो पानी यहाँ पर आपको हल्का गुनगुना लेना है। उसके बाद इसमें ऐड करना है वाइट विनेगर। तो यहाँ पर विनेगर जो आपके पास हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। अगर विनेगर नहीं है तो यहाँ पर आप नींबू के रस का भी यूज़ कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर ये जो हमने लिक्विड बनाया इसको दो जगह यूज़ करूँगी। तो एक तो हम स्प्रे बॉटल में इसको भर कर रख देंगे और आधा जो बचा है उसका यूज़ मैं आगे करने वाली हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने थोड़ा सा इस बॉटल में डाल दिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर देना है क्योंकि पहले से और इसमें बचा हुआ था तो थोड़ा हमने इसमें और डाल दिया है। तो यहाँ पर इसमें थोड़ा पानी आपको और ऐड करना पड़ेगा। यहाँ देखिए ये जो थोड़ा सा इसको बचा है इससे हम क्लीन करेंगे गैस के बर्नर जो कि बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा चिकनाई और गंदगी इसके ऊपर जम जाती है। तो इनको टाइमली क्लीन करते रहना चाहिए, नहीं तो ये एकदम से ब्लॉक हो जाते हैं और खाना बनाने में दिक्कत होती है। तो यहाँ पर ऐड करना है आपको थोड़ा सा नमक, उसके बाद इसमें डालना है खाने वाला सोडा। तो ये दोनों चीज़ डाल देनी है। अगर आपके पास खाने वाला सोडा नहीं है या ख़त्म हो गया है तो अगर आपके पास इनो के पाउचेस पड़े हैं तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद इसमें ऐड करना है विनेगर। तो यहाँ पर पहले हमने विनेगर डाला था और थोड़ा और विनेगर हमें इसके अंदर डालना है। तो यहाँ देखिए बहुत अच्छे से इसमें झाग बनने लगे हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ देखिए जो हमने चीज़ें इसके अंदर डाली इसको अच्छे से मिक्स करने हैं और झाग बहुत ही अच्छे से बन रहे हैं। जो भी चिकनाई है, गंदगी है, वो अपने आप ही क्लीन हो जाएगी। आप अब देखेंगे एकदम से जादू जैसे काम करेगा। तो इसी तरीके से आप अपने घर के जितने भी गैस के बर्नर्स हैं उनको क्लीन कर सकते हैं, चिकनाई को हटा सकते हैं। तो इनको मैं टाइमली क्लीन करती रहती हूँ। अगर आपके बहुत ज़्यादा गंदे हैं, काफ़ी टाइम से आपने क्लीन नहीं किए हैं, तो आपको उनको थोड़ा सा साफ़ करना पड़ेगा, थोड़ा सा रब करना पड़ेगा। तो यहाँ पर तो मैं इनको टाइमली क्लीन करती रहती हूँ, तो इतने ज़्यादा गंदे नहीं थे, तो ये अपने आप ही इतने क्लीन हो गए हैं। उसके बाद जो भी हल्का फुल्का गंदा है उसको एक स्क्रबर लेके इस तरीके से क्लीन कर लेना है। तो यहाँ पर आप जो टूथब्रश होता है ना, जो ख़राब हो जाते हैं, उसका भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो बर्तन साफ़ करने वाले स्क्रब है उससे भी क्लीन कर लेंगे। तो आपके जो बर्नर्स हैं एकदम से नए जैसे हो जाएंगे, बहुत अच्छे से क्लीन हो जाएंगे। तो यहाँ देखिए एकदम से ये साफ़ हो गए हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, इनको अच्छे से इस तरीके से रब कर लेना है। तो यहाँ देखिए चमक गए हैं, आप देख रहे होंगे, ज़्यादा मैंने घिसा भी नहीं है उनको। उसके बाद इसको पानी से वॉश करना है और एक सूखे कपड़े से इनको अच्छे से क्लीन कर लेना है, मीन्स ड्राई कर लेना है।
उसके बाद इसको गैस में फिट कर देना है। तो ये हो गया फर्स्ट टिप। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा। सेकंड वाला है हमारा जो हमने लिक्विड स्प्रे हमने स्प्रे बॉटल में भर के रखा था, उसका यूज़ आप अपने गैस स्टोव को क्लीन करने के लिए कर सकते हैं। क्योंकि क्या होता है जब भी हम खाना बनाते हैं तो थोड़ी बहुत चिकनाई वगैरह जमती रहती है, उससे गैस की जो शाइनिंग है वो ख़त्म हो जाती है। तो वहाँ पर आप इसका यूज़ कर सकते हैं। जब भी आप अपनी क्लीन गैस को, जो काउंटर टॉप है या फिर गैस है, स्टोव को क्लीन करते हैं तो वहाँ पर बस हल्का सा स्प्रे कर देना है और किसी भी टॉवल से इसको वाइप कर देना है। तो आप देखेंगे आपकी जो गैस है एकदम से नई जैसी हो जाएगी, बहुत ही अच्छी सी इसमें शाइन आ जाएगी। उम्मीद है ये छोटे छोटे टिप्स आपको ज़रूर से पसंद आए होंगे। पसंद आए हैं तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट यूज़फुल सी टिप के लिए हमें चाहिए टिश्यू पेपर। तो यहाँ पर टिश्यू पेपर ले सकते हैं, टिश्यू पेपर नहीं है तो न्यूज़पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं। बस इसके छोटे छोटे पीसेस कट कर लेने हैं। तो यहाँ पर सीजर की हेल्प से टिश्यू पेपर के हम छोटे छोटे पीसेस इस तरीके से कट कर लेंगे और इसको एक बाउल में डाल देना है। और बाउल यहाँ पर मैं किचन में यूज़ नहीं करती हूँ, ये ख़राब बाउल है तो वही बाउल आपको लेना है। उसके बाद एक लेना है आपको वुडन स्पून, जिसे कि हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर जो हमने टिश्यू पेपर्स को कट किया है उसमें डालना है आपको थोड़ा सा हार्पिक। तो यहाँ पर अगर आपके पास रेड हार्पिक है तो आप वो भी ले सकते हैं, अगर वो नहीं है तो जो ब्लू वाला हार्पिक है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। और ये वाला हार्पिक मैं अपने किचन में ही रखती हूँ, इसको वॉशरूम क्लीन करने के लिए यूज़ नहीं करती हूँ। तो यहाँ देखिए इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो हमने हार्पिक एंड टिश्यू पेपर इसमें डाले हैं उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है, इसको गलने देना है। तो यहाँ पर अगर ये गले नहीं तो यहाँ पर आप थोड़ा सा पानी डाल दें, या फिर यहाँ पर आप अगर आपके पास विनेगर है तो विनेगर डाल दें, अगर विनेगर नहीं है तो नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा विनेगर डाल दिया है। विनेगर डालने के बाद इसको दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, इनको अच्छे से गलने देना है बिल्कुल जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। तो यहाँ देखिए ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए। उसके बाद इसका यूज़ कैसे करना है चलिए देख लेते हैं। तो ये जो सॉल्यूशन हमने बनाया है इसका यूज़ हम करने वाले हैं मिक्सी क्लीन करने को लेकर। जैसे जैसे हम मिक्सी का यूज़ करते हैं मिक्सी बहुत ज़्यादा गंदी हो जाती है और जो वाइट कलर की मिक्सी होती है वो एकदम से पीली पड़ जाती है, मीन्स उसमें येलोइशपन आ जाता है। तो उसी को साफ़ करने के लिए हम छोटे मोटे टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो कर सकते हैं, इससे आपकी मिक्सी एकदम से नई जैसी हो जाएगी, जैसे कि अभी आप देखेंगे। तो यहाँ पर जो सोल्यूशन हमने बनाया है, जो टिश्यू पेपर्स के ऊपर हार्पिक डाला है, हम डायरेक्ट हार्पिक का यूज़ नहीं करेंगे। इस तरीके से टिश्यू पेपर में हल्का फुल्का डालकर इस तरीके से यूज़ करेंगे। इस तरीके से इसमें डालेंगे और डालकर छोड़ देंगे। अगर आपके पास टाइम है तो इसको छोड़ दें, नहीं है तो इस तरीके से एक वुडन स्पून लेकर इस तरीके से घुमाते रहना है, जिससे कि जितनी भी गंदगी हो रही है वो एकदम से साफ़ हो जाएगी। तो यहाँ देखिए हमने तीन से चार बार इस तरीके से घुमाया और जहाँ पर भी गंदगी थी वहाँ पर स्पून से इस तरीके से क्लीन कर लिया। उसके बाद आपको लेना है एक क्लीन ड्राई टिश्यू पेपर, उसको इसके अंदर डालना है, स्पून की हेल्प से चारों तरफ घुमाना है। तो देखेंगे आपकी जो मिक्सी है एकदम से साफ़ हो जाएगी ऊपर की तरफ से। तो यहाँ देखिए ये एकदम से साफ़ हो गई है, नई जैसी हो गई है। उसके बाद टिश्यू पेपर से जो बीच में थोड़ी बहुत जगह है उसको भी क्लीन कर लेंगे।
तो यहाँ पर पूरी तरीके से इसको सुखा देंगे। जो भी हल्का फुल्का गीलापन इसमें आया है वो भी एकदम से ड्राई हो जाएगी। देखेंगे आप मिक्सी एकदम से चमक जाएगी। उसके बाद थोड़ा सा टिश्यू पेपर लेना है जिसमें कि हार्पिक विनेगर वगैरह हमने डाला था, उससे इसकी बॉडी को भी क्लीन कर लेंगे। तो इस पर बॉडी पर जैसे जैसे रब करेंगे जो भी पीले निशान है वो एकदम से साफ़ हो जाएँगे, मिक्सी एकदम से नई जैसी हो जाएगी, बहुत अच्छे से शाइन करेगी। तो यहाँ देखिए हल्का हल्का मैंने इस तरीके से चारों तरफ लगा दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक ड्राई नैपकिन लेना है या फिर आप कोई कपड़ा भी ले सकते हैं, उसको अच्छे से गीला करके वॉश कर लें। उसके बाद इस पर चारों तरफ घुमा देना है। तो देखेंगे आपकी मिक्सी भी एकदम से नई जैसी हो जाएगी। तो यहाँ देखिए मिक्सी एकदम से साफ़ हो गई है। इसी तरीके से आप अपने घर के जितने भी अप्लायंसेज हैं जो कि बहुत ज़्यादा गंदे हो रहे हैं उनको क्लीन कर सकते हैं। उम्मीद है ये टिप भी आपको पसंद आई होगी। चलिए नेक्स्ट भी देख लेते हैं।
अगली यूज़फुल सी टिप होने वाली है कपड़े सुखाने को लेकर। ये प्रॉब्लम तो हम सभी को होती है, सर्दियों में कपड़े सुखाना मीन्स बहुत बड़ा काम करना। तो कपड़े कितना भी हम इनको तीन से चार दिन तक बाहर पड़े रहते हैं फिर भी ये नहीं सूखते, इनको अंदर बाहर करते रहे फिर भी नहीं सूखते, क्योंकि सर्दियों में सूरज देवता निकलते नहीं हैं और हमारे कपड़े सूखते नहीं हैं। इनको सुखाने के लिए हम प्रेस करते हैं, गैस पर गर्म करते हैं। तो जब इनको गैस पर हम सुखाते हैं तो ये इस तरीके से जल जाते हैं, इसकी लास्टिक बहुत जल्दी से जल जाती है और प्रेस करते हैं तो भी लास्टिक लूज़ हो जाती है। और कपड़े तो हमारे पास काफ़ी सारे होते हैं, बट जो हमारे अंडरगारमेंट्स होते हैं इनको तो हमें डेली ही वॉश करना पड़ता है और डेली ही इनको हम यूज़ करते हैं, तो इनको सुखाना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर बहुत ही छोटी सी टिप आपके साथ लेके आई हूँ। एक बैग में आप सारे कपड़े ही सुखा सकते हैं, किस तरीके से चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक बैग लेना है, बैग थोड़ा सा आपको मजबूत लेना है। तो यहाँ देखिए मैंने एक बैग ले लिया। अब इस बैग के अंदर जितने भी कपड़े आपको सुखाने हो वो सारे इसमें इस तरीके से डाल देने हैं। तो यहाँ देखिए मैं फ़िलहाल तो छोटे-छोटे कपड़े डाल रही हूँ और एक दो हम इसमें बड़े कपड़े डालेंगे, बाकी के आप अलग-अलग कर कर भी सुखा सकते हैं। मीन्स बैग में अलग से डाल देंगे बड़े कपड़े तो उनको भी सुखा सकते हैं। तो यहाँ देखिए बैग ले लिया है, अब इसमें मैंने छोटे-छोटे कपड़े डाल दिए हैं। सॉक्स हो गए, अंडरगारमेंट्स हो गए या फिर पजामी हो गई छोटी-छोटी, वो सारी चीज़ें हमने इसके अंदर डाल दी हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, बैग का जो ऊपर वाला पार्ट है उसको आधा हमें पूरी तरीके से बंद कर देना है और आधा खुला छोड़ देना है। मीन्स थोड़ा सा ही पार्ट हमें इसको खुला छोड़ देना है, जो ऊपर मुंह वाला पार्ट है। या देखिए इस तरीके से इसको करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक लेना है हेयर ड्रायर। तो हेयर ड्रायर सभी के पास होता है, इसकी हेल्प से इस तरीके से हेयर ड्रायर को ऑन करना है और कपड़ों को सुखा लेना है। इससे आपके कपड़े बहुत ही जल्दी से सूख जाएंगे, क्योंकि कपड़ों में सर्दियों में बहुत ज़्यादा नमी रहती है, सीले सीले रहते हैं, पहनने में ऐसे लगता है कि गीले हैं और बहुत ही ठंडे रहते हैं। तो जब भी आपको कपड़े पहनने हो या सुखाने हो इसी तरीके से बैग के अंदर डालना है और सुखा लेना है। और जो बड़े कपड़े हैं जैसे इनकी लास्टिक जो जैकेट्स वगैरह है, इनकी इलास्टिक गीली है, कॉलर गीला है या फिर नीचे की तरफ इनका गीला है, तो उसको भी इसी तरीके से हेयर ड्रायर की हेल्प से ईजीली सुखा सकते हैं। बस इस तरीके से लेना है और हेयर ड्रायर चलाना है तो आपके कपड़े एकदम से सूख जाएंगे। अब ना ही आपके कपड़े जलेंगे और ना ही ख़राब होंगे। उम्मीद है ये टिप आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। अगर आपके घर में रूम हीटर है तो रूम हीटर के सामने भी आप इनको सुखा सकते हैं। तो ये छोटी छोटी टिप्स फॉलो करके आप अपने डेली के कपड़े सुखा सकते हैं। उम्मीद है ये छोटी सी टिप आपको ज़रूर से पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर से कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट टिप देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप होने वाला है हमारा मोटे भारी भरकम जैकेट्स को रखने को लेकर। या तो हम इन्हें अलमारी में रखते हैं या कभी हम ट्रैवलिंग के लिए कहीं घूमने जा रहे हैं तो मोटे मोटे कपड़ों को रखना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि मोटे कपड़े बहुत ज़्यादा जगह घेरते हैं। तो यहाँ पर किस तरीके से आपको हम नॉर्मली इसी तरीके से फोल्ड करते हैं जिससे कि बहुत स्पेस घेर लेते हैं। तो आज इनको रखने के लिए बहुत ही सिंपल सी टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिससे आप कपड़े बहुत ही कम स्पेस में इनको रख पाएंगे। जैसे कि आप चार जैकेट्स रख रहे थे एक बैग में, वहाँ पर आप दस बारह जैकेट्स आराम से रख सकते हैं ये वाला टिप देखकर। तो यहाँ पर देखिए हमने नॉर्मली इसी तरीके से रखते हैं, बट इसके लिए इस तरीके से नहीं रखनी है। जब भी आप अलमारी में रख रहे हैं या कहीं घूमने जा रहे हैं तो आपको क्या करना है, तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको मोटे वाले जैकेट को फोल्ड कर कर दिखाती हूँ। बस बहुत ही कम जगह में आ जाएगा। कितना मोटा जैकेट है, एकदम से बहुत ही छोटा सा हो जाएगा। सबसे पहले इस तरीके से आपको उल्टा करना है, मीन्स बैक साइड में पलट देना है इसको। उसके बाद पीछे की तरफ इस तरीके से फोल्ड करना है और इसकी जो स्लीव्स हैं उसको नीचे की तरफ इस तरीके से फोल्ड करना है। सेम इसी तरीके से अपोजिट साइड में करना है। जो हाफ पार्ट रह गया उसको भी इस तरीके से फोल्ड करना है और स्लीव्स को इस तरीके से फोल्ड करना है। अब आपको क्या करना है, नीचे की तरफ से आपको फोल्ड करते हुए ले जाना है, रोल करते हुए। तो जैसे जैसे आप रोल करते जाएंगे वो बहुत ही छोटी सी पॉकेट बनती जाएगी। तो यहाँ देखिए इस तरीके से करना है। ऊपर से जो हुडी वाली कैप है आपकी वो लेना है और इसके अंदर पूरी ही जैकेट को रख देना है। इससे आपकी जैकेट बहुत ही कम जगह में आ जाएगी। अभी आपने देखा कितने सारे स्पेस ले रही थी, अब थोड़ी सी ही जगह में आ गई। तो ये हो गई एक टिप। नेक्स्ट हमें किस तरीके से रखना है, ये तो हुडी वाली होगी जिसमें कि कैप है, वो वाली जैकेट्स आप इस तरीके से रख सकते हैं, स्वेट शर्ट है जो भी है इस तरीके से इसको फोल्ड कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारी नॉर्मल जैकेट है जिसमें कि कैप नहीं है उसको किस तरीके से रखें, तो बस आपको क्या करनी है, जैकेट लेना है, उसको नीचे से आपको फोल्ड करना है। नीचे से आपको हाफ फोल्ड करना है, ऊपर से जो उसकी स्लीव्स हैं उसको इस तरीके से एक के ऊपर एक रखना है। ऊपर से क्या करना है, नेक वाला पार्ट है उसको इस तरीके से पलटना है, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं सेम इसी तरीके से करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, एक फोल्ड करना है, दूसरे फोल्ड में आपको जो आपने नीचे से फोल्ड किया है उसमें फंसा देना है। तो यह देखिए छोटी सी फोल्ड बनकर तैयार हो गई है। इस तरीके से आप काफ़ी सारी जैकेट्स एक ही जगह पर रख सकते हैं या पैकिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर एक बैग में रख सकते हैं।
उम्मीद है आपको ये छोटे छोटे टिप्स एंड ट्रिक्स ज़रूर से पसंद आए होंगे। पसंद आए हो तो एक लाइक ज़रूर से करें और मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको कौन सा वाला टिप सबसे ज़्यादा पसंद आया और एक कमेंट और करें कि आप मुझे किस शहर या किस सिटी से देख रहे हैं, जानकर बहुत अच्छा लगता है। तो चलिए यहाँ पर मैं करती हूँ इस वीडियो का एंड। उम्मीद है सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर से करें। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें, जिससे कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। Thanks for watching, bye bye, take care and Radhe Radhe.